कथित जमीन घोटाला मामले में हेमंत सोरेन ने बुधवार को ईडी की पूछताछ के बाद राजभवन जाकर इस्तीफा दे दिया है। इसके बाद ईडी ने हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर लिया। बता दें, जमीन घोटाला प्रकरण में सोरेन 15वें आरोपी हैं। वहीं अब ईडी सोरेन को कोर्ट में पेश करने के बाद रिमांड मांगेगी, जिसके बाद आज भाजपा के वरिष्ठ नेता Ravi Shankar Prasad ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हेमंत सोरेन पर निशाना साधा है। आइए सुनते हैं इस दौरान भाजपा के वरिष्ठ नेता Ravi Shankar Prasad ने क्या कुछ कहा।
तो उस तीन मामलों में अभी एक में इनकी पेशी हुई है, बाकी दो में कई मामले हैं तो एजेंसी वो बताएंगी। और बाकी तो 36 लाख रुपए उनके घर से निकले। दिल्ली का मकान भी बहुत सुंदर है, शांति निकेतन तो बहुत पॉश कॉलोनी है ना जी। हाँ? हाँ। और वहां एक बीएमडब्ल्यू भी मिली है ना? हाँ? हाँ? दो मिली है, क्या बात है। बीएमडब्ल्यू, हम्म, बहुत सुंदर। ठीक है भाई, चलिए बीएमडब्ल्यू खूब कमाइए, लेकिन कानूनी तरीके से कमाइए। बेनामी में बीएमडब्ल्यू पर चलिए और कार्रवाई नहीं हुई, कैसे होगा भाई? देखिए, पहला है आर्मी लैंड स्कैम। ये मोराबादी मौजा में 455 डिसमिल जमीन रांची में थी, वो सेना की थी, सेना के कब्जे में थी। बहुत पहले बीएम लक्ष्मण राव की थी, उन्होंने सेना को दे दिया था। आजादी के पहले से वो सेना के कब्जे में थी। अब फेक डॉक्यूमेंट बना करके एक ओनर बन गए प्रदीप बागची, और उन्होंने प्रॉपर्टी को बेच दिया जगत बंधु टी स्टेट को, जगत बंधु टी स्टेट को। इस जमीन का मार्केट वैल्यू था 20.76 करोड़, बेचा गया 7 करोड़ में। आप समझते ही हैं कि इसमें क्या-क्या हुआ होगा। एक तो जब ईडी इसकी जांच करने लगी तो मालूम हुआ कि रांची में एक बड़ा गैंग ऑपरेट करता है जो फेक डॉक्यूमेंट बना करके जमीन को अपने कब्जे में लेते हैं और उसको बेचते हैं। और उसमें कई आईएएस ऑफिसर सहयोग करते थे, जिसमें एक श्रीमान छवि अग्रवाल भी थे, छवि रंजन, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ऑफ रांची थे इनकी सरकार में। और दूसरे आईएएस ऑफिसर अमित अग्रवाल थे, विष्णु अग्रवाल थे। और आपने सुना होगा एक पूजा सिंघल, जिनके घर से 19 करोड़ मिला था, वो सीनियर माइनिंग सेक्रेटरी, वो भी जेल गई थी। तो इन सबों को इनका प्रोटेक्शन रहता था। और ये कमाल के मुख्यमंत्री हमने देखा कि उन्होंने अपनी पत्नी के नाम से ग्यारह करोड़, ग्यारह एकड़ जमीन दी है उनके कंपनी के लिए। तो ये सब एंटी डेटेड जो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट हुए, कई कलकत्ता में हुए, तो इसकी जांच चल रही है।
तो आप आदिवासी समाज से आते हैं तो आपका काम यही है क्या कि अपने नीचे जमीन स्कैम को प्रोत्साहित करना रांची के अंदर, और सेना की जमीन जिसे कोई छूता नहीं है, ये बड़े सवाल है। दूसरा, मैं फिर कहूंगा, अभी तो इसी में इनका रिमांड हुआ है, लेकिन जो माइनिंग स्कैम है, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो ये बताना जरूरी है कि साहबगंज इलाके में ईडी ने जॉइंट इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन किया था। चार हजार नौ सौ बावन केस ऑफ इलीगल माइनिंग पिछले तीन साल में आया है, यानी श्रीमान हेमंत सोरेन के मुख्यमंत्री काल में आया है। और आप जान लीजिए, 23.26 crore cubic feet of illegal mining हुआ है, 23.26 करोड़। कितने राशि का? 1250 करोड़ का। मतलब ना कोई परमिशन है, ना कोई पट्टा है, किए जाओ। और आपको मालूम है कि इन्होंने रांची में 88 डेसिमल जमीन अपने नाम अलॉट कर दी थी माइनिंग के, अंगराहा ब्लॉक में रांची में, ये श्रीमान हेमंत सोरेन ने खुद अलॉट किया था। और <laughs> कमाल करते हैं, एक माइनिंग लीज उन्होंने अपने नाम ही ग्रांट कर दी। आप मुख्यमंत्री हैं, आप माइनिंग मंत्री हैं, और आपने एक माइनिंग लीज अपने नाम ग्रांट कर दी। इस पूरे मामले का किंग पिन कौन था? जो भी जेल में है, पंकज मिश्रा। और पंकज मिश्रा कौन थे? इनके कॉन्स्टिट्यूएंसी रिप्रेजेंटेटिव थे। तो इससे तो कुछ बताने की जरूरत है क्या? तो ये हुआ माइनिंग स्कैम। और रांची हाईकोर्ट ने 2023 में एक टिप्पणी की थी, इसको मैं पढ़ना चाहता हूं बेल वगैरह संबंध में। All is not well in the mines department, ये कहा अप्रैल 22 में, और 23 में कहा the story of prosecution ED reminds one of a crime thriller where the state withers and the crime cartels with political connection clash for natural resources of the state.
तो आप आदिवासियों की बात करते हैं और आदिवासियों की जमीन को लूट रहे हैं, अपने गुर्गों के द्वारा लुटवा रहे हैं। क्या मतलब है ये? ये बड़े सवाल हैं। इसलिए और BJP की ओर से अपने कुछ नहीं कहा जा रहा है, ये सब मामले हैं जो चल रहे हैं। आपको मालूम है कि वहां लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भी है, वो बैंड है। ऐसी भी बहुत सी चीजें आई हैं कि बैंड ऑर्गेनाइजेशन के लोगों को इसमें मदद करने के लिए आगे लाया गया ताकि कट मनी आ सके।
फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें India Public Khabar के साथ।